हेलो गाईज, वेलकम टो और चैनल, वो इस वीडियो में में लेकर आई हूँ आपके लिए हिंदी भाषा से रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट क्योशन आंसर्स, फ्रेंट्स यहां पर यह जो क्योशन आंसर है, वो ल्यूसेंड की बुक के फर्स चैप्टर से लिए गए है, इसी टाइप से बुक में जो 21 चैप्टर से उनको हम यहां पर कंप्लीट करेंगे, यह हमारा हिंदी भाषा का यहां पर पहला वीडियो है, जिसके की 44 क्योशन यहां पर लिए हैं मैंने, तो यह आपका एक प्रैक्टिस सेट है, आईए इसको हम करते हैं और देखते हमें कि पहला क्योशन यहां पर है, हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है, तो जो हिंदी है, वो भारोपी परिवार की भाषा है, नेक्ट क्योशन है, भारत में सरवादिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है, तो भारत में सबसे अधिक कौन सी भाषा बोली जाती है, तो हिंद बोली जाती है कोंशी भाषा हिंदी भाषा का जन्म हुआ है तो हिंदी भाषा का जो जन्म है वो कोंशी भाषा से हुआ है ये पुछा यहां पर तो अपभ्रंस से हुआ है हिंदी जो है हमारी वो अपभ्रंस से निकल कर आई है निम लिखित में से कौन सी बोली अथ्वा भाषा हिंदी के अंतरगत नहीं आती है तो यहाँ पर कन्नोजी आती है बांगरू भी आती हिंदी के अंतरगत अउधी भी आती है जबकि तेलगू नहीं आती इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा है पर तेलगू हिंदी के विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है तो जो ब्रज भाषा है वो सबसे अधिक यहाँ पर सबसे अधिक जो है वो कावी भाषा के रूप में प्रसिद्ध है यानि कि यहाँ पर जो कावे के भाषा है वो ब्रज भाषा को माना गया है नेक्स कोशन है भारत वर्स में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे तो जो हिंदी है वो हमारी राज भाषा है कुन सी भाषा है राज भाषा फ्रेंट्स हमें याद रखना है यहाँ पर कि भारत की कोई सी भी राष्ट भाषा नहीं है यहाँ पर राज भाषा है जो कि हिंदी है हमारी धुंडाडी बोली है तो जो धुंडाडी बोली है वो कहां की है ये पूछा गया यहां पर तो पूर्वी राजिस्थान की है कहां की है पूर्वी राजिस्थान की ब्रजबुली नाम से जाना जाता है तो ब्रजबुली के नाम से किसे जाना जाता है यहाँ पर बोली होगा ब्रजबुली के नाम से किसे जाना जाता है तो पुरानी जो बंगला है उसे ब्रजबुली के रूप में जाना जाता है नेक्स्ट है हिंदी जो है वो देवनागरी लिपी में ही लिखी जाती है इसी प्रकार से एक और भाषा है इसमें इन चार अप्शन में जो कि देवनागरी लिपी में लिखी जाती तो कौन सी है तो यहाँ पर जो मराठी है यह देवनागरी लिपी में ही लिखी जाती और यह केशन सब इस दनमाज्वनहमर बखरा लागत होईतवन हमका देद यह अउतरण हिंदी की किस बोली में है तो यह जो अउतरण है वह हिंदी की सब्लें क किसका है वसक प्रेंड़कर यहां पर आप देख सकते हैं Sum तो सारे के सारे जो questions है वो किस ना किसी exam में पूछे गए है capaci important है तो आया पर आगे की question देखते हैं next है निम लेकित में से कौन Si भाषा Sanskrit भाषा की a पब्ररणस तो इसमें जो संस्कृत भाषा की अपभरंस है वो कुन सी भाषा है वो हमें यहापर बताना है तो correct answer क्या हो जाएगा है यहापर पाली जो पाली है वो संस्कृत भाषा की अपभरंस है Next question है अधिकतर भारती भाषा का विकास किस लिपी से हुआ है तो अधिकतर जो भारती भाषा है वो ब्राम्मी लिपी से निकल कर आई है याने उनका जो विकास है वो ब्राम्मी लिपी से हुआ है Next question है हिंदी भाषा किस लिपी में लिखी जाती है तो जो हिंदी भाषा है ये देवनागरी लिपी में लिखी जाती है वहीं जो मराठी है ये भी देव नागरी लिपी में ही लिखी जाती है वर्तमान हिंदी का प्रचलीत रूप है तो जो वर्तमान हिंदी है इसका प्रचलीत रूप यहाँ पर कुन सा है यह हमें यहाँ पर बताना है तो क्या हो जाएगा है आपर अंसर खड़ी बोली वर्तमान हिंदी जो है वो खड़ी बोली के रूप में प्रचलित है next question है यापर हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गी करण के आधार पर 36 गड़ी बोली है तो इसमें जो 36 गड़ी बोली है वो कौन सी है यह हमें यहाँ पर बताना है तो पूर्वी हिंदी जो है वो 36 गड़ी बोली है next है यहाँ पर नेम लिखित में से कौन सी पश्ची में हिंदी की बोली नहीं है तो पश्चिमी हिंदी की बोली यहाँ पर कौन सी नहीं है यह पूछा है तो इसमें सही अंसर आजागा बगेली जो बगेली है यह पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है जबकि बुंदेली है ब्रज भी है और कनोजी भी पश्चिमी हिंदी की यहाँ पर बोलिया है बगेली न उलेख है तो 343 से 351 तक यहां पर भारती समिधान में राज भाशाओं से संबंदी प्रावधानों का उलेख किया गया है दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का जो मुख्याले है वो कहां पर है तो दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा का जो मुख्याले है वो कहां पर हो जाएगा चेन नहीं में correct answer क्या है इसकाっちゃ नई हिंदी भाशा के विकास का सही क्रम कोन सा है तो इसमें आपको पहचानना है कि हंदी भाशा के विकास का सही क्रम कोन सा है, बताईए इसमें कोन सा है तो हanced आप एक ओप्शन सही है पाली, प्राकृत, अपभरًस और हिंदी सबसे पहले पाली भाष आई थी फिर वो चेंज होके प्राकरत बन गई उसके बाद अपब्रंस आई और अब जो चल रहे हैं वो हिंदी है समीधान के अनुच्चे 351 में किस विशेई का वर्णन है तो जो 351 है इसमें किसका वर्णन किया गया है ये यहाँ पर पूछा गया है तो हमें बताना है यहाँ पर कि किस से सम्मंदित है यह नुच्चेत तो हिंदी के विकास के लिए निर्देश, यहाँ पर हिंदी के विकास के लिए निर्देश है 351 अंुच्चेत में Next question देखते अब ब्रज भाषा है तो जो ब्रज भाषा है वो क्या है ये बताना हमें आपर तो जो ब्रज भाषा है वो पहाडी हिंदी है ब्रज भाषा क्या है एक पहाडी हिंदी है मगही किस उप भाषा की बोली है जो मगही है वो किस उप भाषा की एक बोली है ये पूछा है आपर तो correct answer है पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी की ही एक बोली है मगी ही, हिंदी खड़ी बोली किस अपभरंच से विक्सित हुई है? तो जो हिंदी की खड़ी बोली है ये ब्राचड से विक्सित हुई है, किस से विक्सित हुई है यहाँ पर? ब्राचड से, next question देखते है, बह भाषा के आधार पर भारती राज्यों का पुनर गठन है वो कब किया गया था। वो कौन सा था आंदर प्रदेश आंदर प्रदेश भाशा के आधार पे सबसे पहले बना था बगेली बोली का संबंद किस उपभाशा से है तो जो बगेली बोली है इसका जो संबंद है वो पूर्वी हिंदी से है किस से है बगहली का संबंद पूर्वी हिंदी से है अभी एक और क्योशन ऐसे है अपने देखा था जो की पूर्वी हिंदी से ही था ये मगही जो मगही उपभाशा है इसका संबंद भी पूर्वी हिंदी से था और ऐसे ही यहाँ पर अपने देखा कि जो बगेली है और मगही है इन दोनों का ही जो सम्मंद है वो किस से है पूर्वी हिंदी से है Next question है किस तिथी को हिंदी को राजभाशा बनाने का निन्ने लिया गया तो कब लिया गया? 14 सितंबर 1950 को 14 सितंबर 1950 को हिंदी को राज भाषा बनाने का डिने लिया गया था 1955 में गठित प्रत्थम राज भाषा आयोग के अध्यक्ष कोन थे 1955 में जो प्रत्थम राज भाषा के लिए एक आयोग का गठन हुआ था उसके जो अध्यक्ष थे वो कोन थे बीजी खरे थे next question है भारती सर्विधान की आठवी अनुशूची में सामील भाषाओं के संख्या कितनी है तो total कितनी भाषा है सर्विधान की आठवी अनुशूची में सामील है वो बताना आ है यहापर हमें तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा है आपर 22 टूटल 22 भाषा है सम्मिलित हैं हिंदी की आधी जननी है तो हिंदी की आधी जननी किसे कहा गया है तो संस्कृत को कहा गया है जो संस्कृत भाषा है इसी से हमारी हिंदी भाषा निकल कर आई है ग्यारवा वीश्व हिंदी सम्मेलन 2018 इस्वी का अयोजन इस्थल था तो जो 2018 में ग्यारवा वीश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था ये कहा हुआ था मौरिसस में हुआ था और अगर दस्वा पूछा जाए तो जो दस्वे नंबर का है वो भारत में भुपाल में हुआ था नेक्ष देखते इसके बाद हम नेक्ष क्रिशन दे रखा है नेम लिखित में से कौन सी भारोपी परिवार की भाषा नहीं है क्या पुछा है कि भारोपी परिवार की भाषा इसमें से नहीं है ये हमें यहाँ पर बताना है तो यहाँ पर मराठी भी है, गुजराती भी है, हिंदी भी भारोपी परिवार की ही भाषा है, पर यह जो मल्यालम है यह भारोपी परिवार की भाषा यहाँ पर नहीं है नेक्स क्योशन है, हिंदी दिवस इस दिन मनाया जाता है, तो जो हिंदी दिवस है, वो भारत में 14 सितंबर को मनाया जाता है और most IMP question है, कई बार exam से में पूछागा है कि हिंदी दिवस जो है हम किस दिन मनाते हैं तो 14 सितंबर को मनाते हैं विकास की दरश्टी से प्राकरत की पूरु कालिन अवस्था का नाम है तो विकास की दरश्टी से जो प्राकरत है उससे पहले क्या आती है? पाली आती है पाली प्राकरत और उसके बाद कौन सी आई थी? पाली प्राकरत भाशा और उसके बाद आती है अपब्रज और फिर आती है हिंदी नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट इहां पर question दे रखा है पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युगम है तो पश्चिमी हिंदी की जो दो बोलिया है उनका सही युगम कौन सा है? खड़ी बोली और बुंदेली जो है ये पश्चिमी हिंदी की दो बोलिया है अर्ध मागदी अपभरंस के से विक्सित बोली है और अर्ध मागदी जो अपभरंस है इससे विक्सित बोली कौन सी है ये यहां पर पूछा गया है तो सही अंसर क्या हो जाएगा इसका बगेली जो बगेली है ये अर्ध मागदी अपभरंस से विक्सित एक बोली है नेक्स क्योशन है देव नागरी लिपी का सही विकास करम कौन सा है तो देव नागरी लिपी का सही जो विकास करम है वो कौन सा है इसमें सबसे पहले आई थी ब्राम्मी लिपी उसके बाद आई थी गुप्त लिपी उसके बाद आई थी नागरी लिपी और सबसे अखरी में एक last time आई देव नागरी लिपी तो अभी जो हिंदी है हमारी वो देव नागरी लिपी में लिखी जाती है क्या रहेगा सिक्वेंस एक बार फिर से देखते हैं ब्राम्मी लिपी, गुप्त लिपी, नागरी लिपी और देव नागरी नेक्स क्यूशन देखते हैं यहाँ पर बहराइच, सुल्तानपूर, राइबरेली किस बोली के छेतर है तो यहाँ पर कौन सी बोली बोली जाती है यह यहाँ पर पूछा गया है तो यहाँ पर बोली जाती है अउधी, जो राइबरेली है या सुल्टानपूर और बहराइच है यहां पर अवधी बोली बोली जाती है इन में से किस बोली का बिहारी हिंदी से संबंध नहीं है तो बिहारी हिंदी से इन में से किसका संबंध नहीं है यहां हमें यहां पर बताना है जो अवधी है इसका संबंद बिहारी हिंदी से नहीं है जबकि मगही, भोजपुरी और मैथिली इनका संबंद बिहारी हिंदी से है 14 सितंबर 1990 को बहुरती समिधान सभा ने हिंदी को भारत संग की कोंसी भाषा का दर्जा दिया तो कोंसी भाषा के रूप में अपनाया गया था हिंदी को राज भाषा के रूप में राज भाषा के रूप में 14 सितंबर 1950 को भारती सविदान ने हिंदी को अपनाया था Next question है वी भाषा किसे कहते है तो most IMP question है ये भी वी भाषा किसे कहा गया है तो correct answer हो जाएगा B option इसमें हिंदी छेत्र की प्रमुख बोलियों को ही वी भाषा कहा जाता है हिंदी छेत्र की जो प्रमुख बोलियों है, ये नहीं क्या कहा गया है वी भाषा कहा गया है विश्व हिंदी दीवस अगर पूछा जाया आपसे कि कब मनाया जाता है तो विश्व हिंदी दीवस यानि world हिंदी day किस दिन मनाया जाता है तो correct answer हो जाया है हाँ पर 10 January वर्ल्ड लेवल की जब बात की जाए तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा 10 जनवरी तो यह हमें यहाँ पर याद रखना अच्छे से इसके बाद नेक्ट कुशन है यहाँ पर इंसा अल्ला खा द्वारा रचित रानी केत्की की कहानी का ही दूसरा नाम क्या है जो रानी केत्की की कहानी है यह इंसा अल्ला खाने लिखी है और इसका दूसरा जो सिर्सक है या दूसरे नाम से इसे किस नाम से जाना जाता है यह पूछा है तो उदे भान चरित के नाम से इसे जाना जाता है इस वीडियो को last question है 1950 में सम्विधान लागू होने के समय देशी सम्विधानिक भाषाओं की संख्या कितनी थी तो 1950 में जब सम्विधान लागू हुआ था उस समय देशी सम्विधानिक भाषाओं की संख्या पूछी गई है तो कितनी थी उस समय 14 भाषा है और अभी कितनी है 22 तो 14 भाषाय थी 1950 में जिनको की सविधान में अपनाया गया था जब सविधान लागू हुआ था 1950 में उस समय की बात करें तो 14 भाषाय यहाँ पर प्रमुग थी तो friends यह था हमारा आज का practice set जल्द ही इसका next जो set है वो ले के आएंगे जिसमें कि हम word mala से related questions सीखेंगे तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा विए वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलियेगा and thank you so much for watching this channel thank you